दोस्तों आज हम इस वीडियो में जानेंगे पिज्ञान और हिंदू धरम के अनुसार ब्रहमान का जनम कैसे हुआ दोस्तों आज अगर हम पिज्ञान की माने तो आज से लगवक 13.8 बिलियन एर्स पहले हमारी इस इनुवर्स का जनम हुआ था इनुवर्स कैसे बना इसके लिए अलग अलग तेयोरी दी जाती है जिसमें सबसे फेमस और वाइडली एसेप्टेट थोरी है बिग बैंग तेयोरी जिसके अनुसार सबसे पहले पूरा इनुवर्स एक एटम के आकार जितनी फॉर्ण में समाहित था जिसमें अचानक एक इनुवर्स के जनम को लेकर सनातन द्रम में अलग अलेक फिलते हैं लेकिन दोस्तों वीदों के अनुसार इनुवर्स की उत्पत्ती हिरन गर्ब से हुई जबकि पुरानों के अनुसार ब्रहमान की उत्पत्ती ब्रहमा से हुई दोस्तों हिंदू धरम के सबसे प्राने और ग्रंड रिक बेदा के एने गर्ब सुपत के अनुसार ब्रमान के उत्पत्ति से पहले केबल और केबल अंदिरा था उठीर नहीं करता था तब केबल और केबल और केबल एक्जेश्ट करता था हेरन गर्ब को एक्स्ट्रीम ब्राइट और अल्टिमिट पापरों एनरजी का बिंदू माना गया जिसमें सारे जीब जंतु प्रद्वी भवान स्वर्ग और सब कुछ समाया हुगा था इसी हिरन स्थूपा अंगी रिजा ने इस हिरन गर्व में दो फोर्स होने की वाद कहिए एक था इं सब कोछ ब्रह्मान की रूम में बाहर आ गया और दोस्तों आज मॉडर्ण साइंस में जिसे हम डार्क एनरजी कह रहे हैं वह इंद्रा है और ग्रैप्टी ब्रित्रा दोस्तों हिरन गर्व से ब्रह्मान बनने की प्रिक्रिया एक साइक्लिक प्रोसस है इसलिए एक ऐसा समय आएगा जब संपूर्ण ब्रह्मान बापस हैं गर्म में समा जाएगा और बिल्कुन आज साइंटिस्ट भी ऐसा ही कह रहे हैं कि एक ऐसा समय आएगा जब ग्रैविटिशनल पावर डार्क एनरजी की पावर जो कि इंवर्स की एक्सपेंशन का करण मानी जाती है को ऑबर क देदों में इस बात हजारों सालों पहले कह दी गई थी दोस्तों इनिवर्स की उत्पत्री को लेकर विग बैंग तेओरी और बेद एक जयसा ही कह रहे हैं कि इनिवर्स का क्रियेशन एक पॉइंट से हुआ है दोस्तों लोग धरम और साइंस को एक दूसरे का प्रोधी मान प्रोध गले का प्रोधेल विगका पॉइंट से हुआ है